मुंग्फली तेल की कीमतों में बढ़ रही गिरावट तरसल मुंग्फली तेल में नवरात्रे परवपर जोरदर मांग की उम्मित थी हलाकि मांग अपेक्शन रूप नहीं होने और गुजरात तरफ से आवग का प्रेशर बढ़ने के कारण बाजार में मुनाफ़ वसूली की बिकवाली का दबाव देखने को मिल गया है इस कारण मुंग्फली तेल की कीमतों में जोरदार मंदी दर्च की गई है आपको बता दे कि हफ़ते के शुरुवात में ही मुन्फली तेल 20 रुपे टूटकर 1640 से 1650 रुपे के आसपास कारोबार करता दिखाई दिया वहीं मुंबई में भी मुन्फली तेल में 30 रुपे की गिरावट देखने को मिली और भाव 1630 के आसपास रहा दूसरी और सीबोट सोया बीन वाइदा भी लगाता तूट रहा है तरसल वैश्विक मंदी की चिंता घहराने से कॉमोडिटी बाजार में भारी भिकवाली आई है जिसका असर सोया बीन पर भी पड़ा है के लसी और सोया बीन के भाव में बारी गिरावट के साथ दुनिया की अर्थ विवस्ता कमजोर पढ़ने के कारण सीबोट सोया तेल टूट रहा है चीन खादिया तेल के बढ़ते स्टोक के कारण खरीदारी से दूरी बनाए हुए है वहीं दौराब मिस्त्री ने कहा है कि के लसी तीन अजार से पच्छी सो रुपे के लेवल तक गिर सकता है इसलिए भाव में और गिरावट की उमीद से भारत भी शांत है चीन और अमेरिकी बजारों में कमजोरी से बजार पर धकरात्मक नजरिये से सब्ता के पहले ही दिन के लसी में जोरदा गिरावट दर्ज की गई चीन में भारी गिरावट के साथ अरजेट्रीना के किसानों द्वारा आकर्मक रूप से सोयाबीन की बिक्वाली और एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए इंडोनेशिया की नीती के कारण के लसी में करीब साड़े तीन रुपे प्रती किलो की कमजोरी आई इधर प्रोजेक्शन भी करीब सासी माइनस रहा इससे भारतिय खादय तेल बजारों में खरीदारी कमजोर रहने से भाव में गिरावट रही दरसल एक से 25 सितंबर के बीच मलेशिया पामतेल के एक्सपोर्ट में 18 से 12 फीसद की भड़त दर्च की गई है एक्सपोर्ट में बढ़त और डॉलर इंडेक्स में रिकवरी से भी के एलसी में थोड़ी रिकवरी देखने को मिली है भारे सरकार ने अपना पहला गरिम उत्पादन अनुमान 128,92,000 जारी किया जो कि पिछले वर्ष की तुलना में उत्पादन अनुमान कम कटाई के समय शिर्षक उत्पादक राज्यों में बारिश से फसल को नुकसान की संभावना लगाई गई है हलाकि इस से उत्पादन पर कोई खास फरक नहीं पड़ेगा वही सोपा के अनुसार सितंबर की शुरुआत में 35 लाग टन सोया बीन स्टोक उपलब धगा डियोसी के भाव अंतराश्य बजार से प्रतिसपर्दी होने की वज़े से इस वर सोया डियोसी की एक्सपोर्ट डिमांड अच्छी रहने की उमीद कर रहे हैं वहीं माना जा रहा है कि अभी फिलाल खादिया तेलों में गिरावट बनी रह सकती है लगे सकती है